आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
The heteropolymeric biomolecules of living organisms are. पूछा गया है कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स में जो हेटेरोपॉलीमरिक बायोमोलिक्यूल्स पाए जाते हैं वो किस से बने हुए होते हैं। तो बेसिकली हेटेरोपॉलीमरिक का मतलब होता है कि टू और डिफरेंट पॉलीमर चेन से जो बने हुए मॉलिक्यूल्स होते हैं और डिफरेंट पॉलीमर से बनने वाले स्ट्रक्चर्स को ही हेटेरोपॉलीमरिक कहा जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग कह सकते हैं कि जो पेप्टाइडोग्लाइकेन का स्ट्रक्चर आता है, पेप्टाइडोग्लाइकेन जो है ये एक ऐसा पॉलीमर है जो कि हेटेरोपॉलीमर है, जहाँ पे रिंग जो है या फिर स्ट्रक्चर जो है वो अमाइनो एसिड का बनता है और साथ ही कार्बोहाइड्रेट जो है वो जुड़ा हुआ रहता है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या होता है कि जो अमाइनो एसिड रहता है वो दो डिफरेंट टाइप के अमाइनो एसिड से बनता है। तो इसीलिए हम लोग ऐसे रिंग या फिर ऐसे स्ट्रक्चर को हेटेरोपॉलीमरिक बायोमोलिक्यूल के नाम से जानते हैं। तो ये किससे बने हुए रहते हैं? तो प्रॉपरली जो ये बने हुए या फिर बनावट रहता है वो स्पेशली अमाइनो एसिड का रहता है और अमाइनो एसिड से ही बन के क्या होता है कि ये लोग पूरा स्ट्रक्चर जो है वो तैयार करते हैं। और हम लोग को पता है कि अमाइनो एसिड का ही लॉन्ग चेन जो बनता है उसी को हम लोग प्रोटीन हिसाब से रिगार्ड करते हैं। तो इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे जो ऑप्शंस गिवन है उसमें से थर्ड ऑप्शन प्रोटीन ही करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि मैक्सिमम जो देखा जाता है 90% जो मॉलिक्यूल्स या फिर macromolecules तैयार होते हैं वो प्रोटीन से ही होते हैं। बहुत फ्यू ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि पॉलीसेकेराइड या फिर लिपिड से तैयार होते हैं। तो इसीलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन थर्ड ऑप्शन हो जाएगा और उसी को हम लोग यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, Mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।